ECONOMICS VIRTUAL CLASSES में आप सभी का स्वागत है। अर्थशास्त्र में सांख्यिकी के अंतर्गत अध्याय – 7 से हम सहसम्बन्ध, जिसे अंग्रेजी में Correlation कहा जाता है, उसका हम विस्तार से अध्ययन करेंगे। इस अध्याय में हम सीखेंगे कि सहसम्बन्ध का क्या अर्थ है, सहसम्बन्ध के कौन-कौन से प्रकार हैं, सहसम्बन्ध के परिमाण कौन से हैं, सहसम्बन्ध को ज्ञात करने की कौन-कौन सी विधियां हैं और अंत में सहसम्बन्ध का क्या महत्व है। इन सब का हम विस्तार से अध्ययन करेंगे। सहसम्बन्ध का क्या अर्थ है, अर्थात सहसम्बन्ध किसे कहते हैं, इसको हम एक परिभाषा से समझ सकते हैं। जब दो चर राशियों में से एक चर राशि के बढ़ने से दूसरी चर राशि में वृद्धि या कमी हो एवं एक चर राशि की कमी से दूसरी चर राशि में वृद्धि या कमी हो, तो उन दोनों चर राशियों में सहसम्बन्ध पाया जाता है। इसको हम एक उदाहरण से समझ सकते हैं। जैसे किसी वस्तु की कीमत में वृद्धि होने से उसकी मांग में कमी होती है, अर्थात आपने देखा होगा कि जब किसी वस्तु की कीमत बढ़ती है तो हमेशा उसकी मांग में कमी आती है। तो कीमत में और मांग में इस प्रकार सहसम्बन्ध पाया जाता है। एक और उदाहरण है, रोजगार में वृद्धि होने पर उत्पादन में वृद्धि होती है, अर्थात रोजगार और उत्पादन में सहसम्बन्ध पाया जाता है। अगर रोजगार में वृद्धि होगी तो उत्पादन में भी वृद्धि होगी और अगर रोजगार में कमी होगी तो उत्पादन में भी कमी होगी। सहसम्बन्ध के प्रकार, धनात्मक तथा ऋणात्मक सहसम्बन्ध। यदि एक चर मूल्य घटने पर दूसरा चर मूल्य भी घटे अथवा एक चर मूल्य के बढ़ने पर दूसरा चर मूल्य भी बढ़े, तो ऐसा सहसम्बन्ध धनात्मक होता है। इसको हम एक उदाहरण से समझ सकते हैं। मूल्य और पूर्ति में इस प्रकार का संबंध पाया जाता है, अर्थात अगर वस्तुओं की मूल्य बढ़ेगा तो उत्पादक पूर्ति बढ़ा देंगे अधिक लाभ कमाने के लिए।
इसी प्रकार ऋणात्मक सहसम्बन्ध होता है जब एक चर मूल्य के घटने पर तथा दूसरा चर मूल्य के बढ़, बढ़ता हो तथा एक चर मूल्य के बढ़ने पर दूसरा चर मूल्य में कमी होती हो तो इसे हम ऋणात्मक सहसम्बन्ध कहेंगे। जैसे मूल्य एवं मांग में इस प्रकार का संबंध पाया जाता है। आपने देखा होगा अगर वस्तुओं की कीमत बढ़ेगी तो उसकी मांग कम हो जाएगी और वस्तुओं की कीमत घटने पर उसकी मांग बढ़ जाएगी। तो इस प्रकार मूल्य पे और मांग में ऋणात्मक सहसम्बन्ध पाया जाता है। सरल, आंशिक तथा बहुगुणी सहसम्बन्ध। दो चर मूल्यों के सहसम्बन्ध को सरल सहसम्बन्ध कहते हैं। आंशिक सहसम्बन्ध में दो मूल्यों में एक अन्य स्वतंत्र चर मूल्य का समावेश करके सहसम्बन्ध ज्ञात किया जाता है और बहुगुणी सहसम्बन्ध में तीन या उससे अधिक चर मूल्यों के मध्य सहसम्बन्ध का अध्ययन किया जाता है। रेखीय तथा अरेखीय सहसम्बन्ध। यदि दो चर मूल्य के मध्य परिवर्तनों का अनुपात समान होता है तो उन्हें रेखीय सहसम्बन्ध कहेंगे, मतलब एक समान अनुपात होना। इन चर मूल्यों में यदि बिंदु रेखीय पत्र पर अंकित किया जाए तो बिंदु एक सीधी रेखा में होंगे। यदि दो चर मूल्यों के मध्य परिवर्तनों का अनुपात एक समान नहीं होगा तो उसे आरेखीय सहसम्बन्ध कहते हैं। सहसम्बन्ध के परिमाण। सहसम्बन्ध के तीन प्रमुख परिमाण हो सकते हैं। पहला है पूर्ण सहसम्बन्ध, दूसरा है सहसम्बन्ध का अभाव और तीसरा सीमित सहसम्बन्ध। तो ये तीनों सहसम्बन्ध के बारे में हम अब यहाँ पे विस्तार से अध्ययन करेंगे। सहसम्बन्ध के परिमाण। पूर्ण सहसम्बन्ध। जब दो श्रेणियों में परिवर्तन एक ही दिशा में तथा समान अनुपात में होते हैं तो उनमें पूर्ण धनात्मक सहसम्बन्ध पाया जाता है, अर्थात परिवर्तन एक समान होते हैं। ऐसी दिशा में सहसम्बन्ध आर प्लस वन गुणांक होता है, अर्थात यह पॉजिटिव होता है।
जब दो श्रेणियों में परिवर्तन विपरीत दिशा में किंतु समान अनुपात में होते हैं, सेम रेशो में, तो उनमें पूर्ण ऋणात्मक सहसम्बन्ध पाया जाता है। ऐसी दिशा में सहसम्बन्ध गुणांक माइनस वन होता है। सहसम्बन्ध का अभाव, जब दो श्रेणियों या चरों एक दूसरे को प्रभावित नहीं करते तो हम कह सकते हैं कि उनमें सहसम्बन्ध का अभाव है। ऐसी दिशा में सहसम्बन्ध गुणांक आर शून्य होता है। सीमित सहसम्बन्ध, जब दो श्रेणियों या चरों में परिवर्तन एक समान नहीं होते या सीमित मात्रा में होते हैं तो उनको सीमित सहसम्बन्ध कहते हैं। इस प्रकार का सहसम्बन्ध धनात्मक व ऋणात्मक दोनों प्रकार का हो सकता है। सामान्यतः यह एक के मध्य होता है। परिमाण की दृष्टि से सीमित सहसम्बन्ध तीन प्रकार के हो सकते हैं। उच्च स्तरीय सहसम्बन्ध, मध्य स्तरीय सहसम्बन्ध और निम्न स्तरीय सहसम्बन्ध। इसको हम एक टेबल की सहायता से आसानी से समझ सकते हैं। परिमाण और यहाँ पे धनात्मक और ऋणात्मक सहसम्बन्ध है। अगर पूर्ण सहसम्बन्ध होता है तो प्लस वन होगा और पूर्ण ऋणात्मक सहसम्बन्ध माइनस वन होगा। इसी प्रकार उच्च सहसम्बन्ध आपका धनात्मक 0.75 से प्लस एक के बीच होगा और अगर उच्च ऋणात्मक सहसम्बन्ध है तो माइनस पॉइंट सेवन फाइव से माइनस वन के बीच होगा। इसी प्रकार मध्य सहसम्बन्ध भी है, ये प्लस पॉइंट टू फाइव से प्लस पॉइंट सेवन फाइव के बीच होगा और अगर ऋणात्मक में जाएंगे तो पॉइंट टू फाइव से पॉइंट सेवन फाइव के बीच में होगा। निम्न स्तरीय धनात्मक सहसम्बन्ध होगा तो जीरो से लेकर पॉइंट टू फाइव के बीच होगा और अगर निम्न ऋणात्मक सहसम्बन्ध है तो जीरो से लेकर माइनस पॉइंट टू फाइव के बीच होगा और अगर सहसम्बन्ध का अभाव है, चाहे वो धनात्मक हो ऋणात्मक, तो उनमें शून्य होगा। तो ये थे परिमाण की दृष्टि से सहसम्बन्ध। सहसम्बन्ध को ज्ञात करने की विधियां, पहली है परिकरण आरेख विधि, जिसको हम स्कैटर डायग्राम मेथड भी कहते हैं, और दूसरी विधि है कार्ल पियर्सन का सहसम्बन्ध गुणांक विधि, जिसको हम इंग्लिश में कोएफिशिएंट ऑफ Correlation कहते हैं। तो अब हम सबसे पहले परिकरण आरेख विधि का अध्ययन करेंगे।
प्रकीर्ण आरेख विधि, स्कैटर डायग्राम मेथड। जब दो श्रृंखलाओं के पारस्परिक सहसंबंध की दिशा और मात्रा का अनुमान चित्र बनाकर किया जाता है तो उसको हम प्रकीर्ण आरेख या स्कैटर डायग्राम कहते हैं। इस विधि के अनुसार ग्राफ पेपर पर एक्स एक्सिस, या आप ये देख रहे हैं ग्राफ पेपर है बनाया हुआ, तो इसमें एक्स एक्सिस पर स्वतंत्र तथ्यों से संबंधित मूल्य, जिसको इंडिपेंडेंट वेरिएबल, और वाई एक्सिस को हम कहेंगे आश्रित तथ्यों से संबंधित मूल्य, डिपेंडेंट वेरिएबल अंकित किए जाते हैं। प्रत्येक मद की एक्स श्रेणी और वाई श्रेणी को एक बिंदु द्वारा अंकित किया जाता है। इस प्रकार दोनों तथ्यों के जितने जोड़े बनते हैं वे विभिन्न बिंदुओं के रूप में ग्राफ पेपर पर अंकित किए जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, तो हम पहला उदाहरण ले लेते हैं पूर्ण धनात्मक सहसम्बन्ध का, जिसमें r बराबर प्लस वन होता है। तो इसमें आप देख रहे हैं ये जितने सारे हमारे बिंदु हैं, ये सारे बिंदु नीचे से ऊपर की ओर, दाएँ से ऊपर की ओर एक सरल रेखा के रूप में दिखाई दे रहे हैं, ये ऊपर की ओर बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो इसको हम बोलेंगे पूर्ण धनात्मक सहसम्बन्ध। ठीक इसके विपरीत जब बिंदुओं का प्रवाह एक सीध में ऊपर से नीचे की ओर होता है तो हम उसको बोलेंगे ऋणात्मक सहसम्बन्ध। आप देख रहे हैं इसमें ऊपर से नीचे को बिंदुओं की ऊपर से नीचे की ओर फैले हुए हैं, इसको बोलेंगे r बराबर वन माइनस वन। तो ये हो गया पूर्ण ऋणात्मक सहसम्बन्ध। अब आता है यहाँ पे सीमित धनात्मक सहसम्बन्ध। इसमें जितने भी आपके बिंदु हैं ये एक दिशा की ओर प्रवाह कर रहे हैं और ये बिंदु जितने अधिक एक दूसरे से गुथे हुए होंगे उतना ही सहसम्बन्ध अधिक होगा। और ठीक इसके विपरीत सीमित ऋणात्मक सहसम्बन्ध ये ऊपर से लेके नीचे की ओर फैले हुए होते हैं, ये ऊपर से नीचे की ओर प्रवाह कर रहे हैं। इसके बाद है सहसम्बन्ध का अभाव, r बराबर शून्य। इस बिंदुओं पर आपने इस रेखा पर देखा कि जितने बिंदु हैं ये सब फैले हुए हैं और इनसे ना तो हमें ये ज्ञात हो रहा है कि ये बिंदु किस दिशा में बढ़ रहे हैं, तो इससे सहसम्बन्ध का अभाव कहते हैं। तो ये थे पांच प्रकार के सहसम्बन्ध, इसको हम प्रकीर्ण आरेख विधि कहते हैं।
कार्ल पियर्सन का सहसंबंध गुणांक विधि, इस विधि के माध्यम से हम सहसम्बन्ध की गणना कर सकते हैं। तो पहला है प्रत्यक्ष रीति, इसका सूत्र ये वाला दिया हुआ है। दूसरा है लघु रीति, इसका सूत्र यहाँ पे दिया हुआ है। तो इन दोनों सूत्रों का प्रयोग करके हम सहसम्बन्ध कैसे गणना की जाती है उसके बारे में जानने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले हम अध्ययन करते हैं प्रत्यक्ष रीति का एक उदाहरण से। तो हमारे पास एक उदाहरण है और हम इसको प्रत्यक्ष रीति के माध्यम से करेंगे। यहाँ पे उदाहरण दिया हुआ है, निम्न समंकों में से विद्यार्थियों की ऊंचाई व भार के मध्य सहसम्बन्ध गुणांक निकालिए। तो यहाँ पे विद्यार्थियों की ऊंचाई और उनके भार दिया हुआ है। तो ऊंचाई हमारे को इंच में दी गई है और भार पाउंड्स में दिया गया है। तो इनको देखकर हमें एक टेबल बनाना होगा। तो हमने टेबल बनाया है ये, इसमें हमने ऊंचाई को एक्स एक्सिस यहाँ पे दिखाया है, यह हम इसको एक्स एक्सिस मान लेंगे और भार पाउंड्स को हम वाई एक्सिस मान लेंगे। तो एक्स एक्सिस को हमने यहाँ पे लिखा 57, 59, 62, ये हमने पूरी संख्या यहाँ पे उतार दी। उसके बाद हम dx लेंगे, dx जिसको हम x भी बोलेंगे, तो इसमें से हम कोई ऐसी संख्या ले लेंगे जो सबसे छोटी और सबसे बड़ी के बीच की हो लगभग, जिसमें गणना करना आसान हो और हमारी dx की वैल्यू ये ज़्यादा बड़ी ना आए। तो हमने 60 एक संख्या ले ली है, 60 संख्या हमने ले ली है x, जिससे हम इन सारी संख्याओं को घटाएंगे। तो 60 संख्या से जो संख्या छोटी होगी x वाली वो माइनस में आएगी और जो 60 से बड़ी होगी वो प्लस में आएगी, पॉजिटिव जिसे धनात्मक बोलते हैं। अब 60 में से हम अगर 57 को घटाएंगे तो माइनस तीन आएगा। ऐसी 60 में से 59 को घटाएंगे तो माइनस एक, क्योंकि ये 60 से कम है। इसके बाद 60 में से 62 को घटाएंगे तो प्लस दो आएगा, क्योंकि ये संख्या 60 से बड़ी है। इसी प्रकार तिरसठ को घटाएंगे तो ये 60 से बड़ी है तो ये प्लस तीन होगा। इसी प्रकार हम सारी संख्या को घटाते चले जाएंगे तो हमारे पास ये वाली संख्या आएंगी, कुछ धनात्मक पॉजिटिव में होंगी और कुछ नेगेटिव में होंगी, जिसे माइनस कहा जाता है। अब डी स्क्वायर एक्स, इसमें हम जो हमारी dx की वैल्यू है इसको हम यहाँ पर स्क्वायर कर देंगे, उसका वर्ग निकाल देंगे। जैसे थ्री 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 जा नाइन, वन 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 जा टू, टू टू जा फोर, थ्री थ्री जा नाइन, फोर फोर जा सिक्सटीन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और फिर फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और टू टू जा फोर और थ्री थ्री जा नाइन। इसमें एक चीज का ध्यान देंगे कि यहाँ पे सारी संख्या तुम्हारी पॉजिटिव आई है, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है और प्लस प्लस भी प्लस होता है, तो इसीलिए यहाँ पे हमारी संख्या पॉजिटिव में आई है। अब हम भार को ले लेते हैं पॉइंट्स में, जिसको हमने वाई दिया है। तो इसमें भी हम देखते हैं कि सबसे छोटी संख्या 111 और सबसे बड़ी संख्या हमारे पास 130 है। तो हम ऐसी संख्या ले लेते हैं इनके बीच की कि जिससे हमें यह घटाना आसान हो। तो हमने 120 संख्या ले ली है, तो y, हमने dy को 120 लिया है। तो 120 में से हम 113 को घटाएंगे तो हमारे पास माइनस सात आएगा, क्योंकि 113 120 में से कम है। ऐसी 117 को हम 120 से घटाएंगे तो माइनस थ्री होगा। अब 126 ये संख्या 120 से बड़ी है, तो 120 को 126 से घटाएंगे तो प्लस सिक्स में आएगा। ऐसे ही इसमें भी आएगा। इस प्रकार सारी संख्याओं को हम घटाते चले जाएंगे तो कुछ संख्या पॉजिटिव और कुछ नेगेटिव में आएगी। उसके बाद हम इसका वर्ग निकाल लेंगे, जिसको स्क्वायर बोलते हैं, डी स्क्वायर वाई वर्ग निकाल लेंगे। सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन और माइनस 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 प्लस होगा, धनात्मक होगा। थ्री थ्री जा नाइन, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, फिर सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, टेन टेन जा हंड्रेड, नाइन नाइन जा एटी वन, नाइन नाइन जा एटी वन, फोर फोर जा सिक्सटीन और एट एट जा सिक्सटी फोर। तो यहाँ पे जो माइनस के चिन्ह थे ये भी प्लस में हो जाएंगे। यहाँ पे जाके प्लस वाले ऑलरेडी प्लस में रहेंगे और माइनस माइनस प्लस होगा, ये ऑलरेडी होंगे। इसके बाद हम कर लेंगे dx और dy। dx और dy का मतलब हो गया कि dx को और dy इनको हम आपस में क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, गुणा करेंगे। तो थ्री को हम गुणा करेंगे सेवन से, इस थ्री को हमने सेवन से गुणा करा तो थ्री सेवन जो ट्वेंटी वन आया हमारा। और माइनस माइनस मैंने कहा था प्लस होता है तो ये प्लस हो गया धनात्मक। ऐसी एक को हम तीन से गुणा करेंगे, इस एक को हम तीन से गुणा करेंगे तो हमारे पास तीन आएगा। ऐसी दो को छह से करेंगे तो बारह आएगा। इस प्रकार हम डी एक्स डी वाई को आपस में गुणा करेंगे तो हमारे पास पूरी संख्या प्राप्त होगी। अब इन संख्याओं को हमने यहाँ पे जोड़ लिया है तो हमारे पास 216 ये संख्या आई है सिग्मा डी एक्स डी वाई और सिग्मा डी स्क्वायर वाई हमारे पास संख्या है 472, इसको हमने सारा ऐड कर लिया। इसी प्रकार इसमें प्लस वाली संख्याओं को एक तरफ रख के और माइनस वालों को एक तरफ रख के हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारा ई डी वाई बराबर शून्य आएगा।
ऐसी डी स्क्वायर एक्स को हम सारा यहाँ पे ऐड करेंगे तो 102 आएगा और dx यहाँ पे भी प्लस वाली संख्याओं को एक तरफ माइनस वालों को एक तरफ हम करेंगे तो हमारी जो वैल्यू है वो शून्य आएगी। अब हम इसका डाटा जो हमने अभी तक आंकड़े बनाए इससे कैलकुलेट किए, अब हम इनको फॉर्मूले में फिट करेंगे। तो प्रत्यक्ष विधि का जो हमारा फॉर्मूला है आर बराबर सिग्मा dx dy बटे वर्गमूल square root E D square into E D square Y. तो आर बराबर 216, आप देख रहे हैं यहाँ पे 216 आया, E D x D Y 216 बटे वर्गमूल 102 इंटू चार सौ बहत्तर आया है। तो इसको हम कैलकुलेट करेंगे, 102 इंटू चार सौ बहत्तर को गुणा करेंगे तो हमारे पास जो संख्या आएगी वो अड़तालीस एक चार चार आएगी। अब इसका वर्ग निकालेंगे हम तो हमारे पास जो संख्या आई वो आई 219। इसका वर्ग निकालने पे हमारे पास जो संख्या आई वो आई 219। अब 219 को 216 से हम भाग करेंगे तो हमारे पास जो संख्या आएगी वो प्लस में आएगी धनात्मक दशमलव नौ आठ पाँच। तो यही हमारा सहसम्बन्ध होगा और ये प्लस पॉइंट नाइन आया इसलिए यह उच्च सहसम्बन्ध होगा। तो आपने देखा कि प्रत्यक्ष विधि के माध्यम से हम सहसम्बन्ध आसानी से गणना कर सकते हैं। लघु रीति, लघु रीति के माध्यम से भी हम सहसम्बन्ध गुणांक निकाल सकते हैं। इसको हम एक उदाहरण की सहायता से समझ सकते हैं। तो यहाँ पे हमने एक उदाहरण लिया है जिसमें आय और व्यय के बारे में दिया हुआ है। इनको देखते हुए हम एक तालिका बनाएंगे। तो हमने ये तालिका बनाई है जिसमें हम आय को x मानेंगे और व्यय को हम y मानेंगे। X में हमने आय का पूरा विवरण यहाँ पे लिखा है जिसकी संख्या लगभग 9 के करीब है, तो n हमारी जो संख्या है वो 10 होगी। अब इनमें से हम कोई ऐसी संख्या ले लेते हैं जिससे हमें संख्याओं को घटाने में आसानी हो। तो हमने dx की वैल्यू निकालने के लिए माइनस हंड्रेड लिया है, तो माइनस हंड्रेड से हम हंड्रेड को घटाएंगे तो शून्य आएगा। फिर 101 को घटाएंगे तो ये प्लस वन आएगा क्योंकि ये संख्या 100 से अधिक बड़ी है। ऐसी 102 का 2, फिर 102 का 2, 100 में से 100 गया शून्य, और ये संख्या हमारी छोटी है 100 से, तो माइनस एक आएगा। जो संख्या इस वाली संख्या से छोटी होगी वो माइनस में होगी, जैसे 97 को हम 100 से घटाएंगे तो माइनस थ्री आएगा। ऐसी माइनस टू, माइनस फोर और माइनस फाइव। तो हम जितनी भी हमारी माइनस वाली संख्याएं हैं इनको हम अलग से जोड़ लेंगे और प्लस वाली संख्याओं को हम अलग से जोड़ लेंगे और फिर उसको हम घटाएंगे तो हमारा सिग्मा dx की वैल्यू निकल आएगी, क्योंकि यह संख्या अधिक बड़ी है तो माइनस टेन आएगी। अब हम इन संख्याओं को dx का वर्ग निकालेंगे तो d स्क्वायर x आएगा। तो शून्य का शून्य, एक का एक, दो का चार, दो का फिर चार, शून्य का शून्य, एक का एक, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है, थ्री थ्री जा नाइन, टू टू जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। इन सबको हम ऐड कर लेंगे तो हमारी जो संख्या है सिग्मा डी स्क्वायर एक्स सिक्सटी फोर आएगी। अब हम यहाँ पे y लेंगे, जिसको वह हम यहाँ पे दर्शाएंगे, सारी अंक हमने यहाँ पे दर्शाया है, इनकी संख्या भी दस के करीब है। इसमें हमने dy के लिए y माइनस नाइन्टी फाइव संख्या ली है क्योंकि हमें घटाने में आसानी होगी। तो माइनस नाइन्टी फाइव को नाइन्टी एट से घटाएंगे तो प्लस थ्री आएगा, क्योंकि नाइन्टी एट नाइन्टी फाइव से बड़ी संख्या है। जो संख्या नाइन्टी फाइव से कम आएगी वो माइनस में आएगी। ऐसे थ्री आई फोर आया, इसको यहाँ से घटाया फोर, नाइन्टी सेवन घटाया टू, नाइन्टी फाइव में से नाइन्टी फाइव माइनस किया शून्य। अब ये नाइन्टी टू छोटी संख्या है नाइन्टी फाइव से, तो ये माइनस थ्री में आएगी। फिर नाइन्टी फाइव ये बराबर है तो शून्य होगा, फिर माइनस वन, माइनस फाइव और माइनस फोर। इसमें भी हम माइनस वाली संख्याओं को अलग से जोड़ लेंगे और प्लस वालों को अलग से जोड़ेंगे और बाद में इनका आपस में घटाएंगे तो ये हमारी संख्या बराबर आएगी, तो ई डी वाई बराबर शून्य होगा। अब हम इनका वर्ग निकाल लेंगे, डी स्क्वायर वाई, इसका वर्ग निकाला हमने, थ्री थ्री जा नाइन, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर फोर जा सिक्सटीन, टू टू जा फोर, शून्य का शून्य, थ्री थ्री जा नाइन, शून्य का शून्य, वन का वन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फोर फोर जा सिक्सटीन। इनको हमने ऐड किया तो डी स्क्वायर वाई हमारा नाइन्टी सिक्स आया। अब हम डी एक्स और डी वाई को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा डी एक्स की वैल्यू हो गई और ये हमारी डी वाई की वैल्यू होगी। अब हम इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो पहली संख्या हमने ये ले ली, शून्य को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो शून्य ही आएगा, एक को चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार आएगा, ऐसी दो को चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ आएगा और दो को दो से मल्टीप्लाई करेंगे चार, शून्य का शून्य, फिर माइनस एक, माइनस थ्री का थ्री, माइनस माइनस प्लस होता है, फिर माइनस थ्री का शून्य का शून्य, और टू वन जा टू, फोर फाइव जा ट्वेंटी और फाइव फोर जा ट्वेंटी। इस प्रकार हमारे पास ये सारी संख्या आ गई। इनको हम जोड़ लेंगे तो हमें सिग्मा डी एक्स डी वाई हमारी जो संख्या है वो आ जाएगी सिक्सटी वन प्लस में। अब हम इन संख्याओं को सूत्र में डाल के इसका प्रयोग करेंगे। तो ये सूत्र है सहसम्बन्ध का, जिसको Correlation बोलते हैं। आर बराबर N into sigma D x D y minus sigma D x into sigma D y बटे वर्गमूल N into sigma D square x minus sigma D x square N into sigma D square y minus sigma D y square. तो आपने देखा एन हमारा टेन वैल्यू है, सिग्मा डी एक्स डी वाई हमारा सिक्सटी वन है, फिर minus sigma D x minus ten है और इंटू सिग्मा डी वाई हमारा शून्य है। इसके बाद वर्गमूल में नीचे N ten into sigma D square x ten sixty four है, माइनस फिर सिग्मा डी स्क्वायर एक्स हमारा माइनस टेन है, ऐसी एन टेन है इंटू नाइन्टी सिक्स और फिर माइनस जीरो शून्य वर्ग। इन समीकरण को हम हल करेंगे तो हमारे पास ये संख्या आएगी। दस से हमने इकसठ को इंटू किया तो छह सौ दस आएगा, क्योंकि माइनस टेन इंटू शून्य शून्य ही होता है, तो यहाँ पे छह सौ दस ही रहेगा। दस को सिक्सटी फोर से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स हंड्रेड फोर्टी आएगा और टेन टेन या हंड्रेड होगा, माइनस हंड्रेड। इसी प्रकार टेन से हम नाइन्टी सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन हंड्रेड सिक्सटी आएगा और शून्य को दो बार मल्टीप्लाई करेंगे तो शून्य ही आएगा। उसके बाद ये संख्या हमारी वही रहेगी, इसको हम इससे माइनस करेंगे तो हमारे पास 540 आएगा और 960 को शून्य से माइनस करेंगे तो हमारे पास यही संख्या आएगी। इसके बाद इन दोनों को मल्टीप्लाई करने से हमारे पास ये संख्या आई और इसका हमें वर्गमूल निकालना होगा। तो वर्गमूल हमने जब इसका निकाला 518400 का, तो हमारा वर्गमूल आया 720 और संख्या हमारी ऊपर है 610। अब 710 से 610 को हम क्या करेंगे, भाग करेंगे तो हमारी जो संख्या आएगी वो आएगी आर बराबर plus zero one zero point eight five. तो ये हमारा Correlation आया, ये हमारा सहसम्बन्ध आया और इसको हम बोलेंगे उच्च सहसम्बन्ध क्योंकि ये दशमलव आठ से ऊपर है।
सहसम्बन्ध का क्या महत्व है? सांख्यिकी में सहसम्बन्ध का बहुत महत्व है। इस सिद्धांत का विकास फ्रांसिस गाल्टन व कार्ल पियर्सन ने किया था। इस सिद्धांत के माध्यम से अर्थशास्त्र के नियम, नीति निर्माण, कारण एवं परिणाम में संबंध, व्यापारिक निर्णय लेने आदि में सहसम्बन्ध सहायक होता है। नियमों तथा धारणाओं का निर्माण करना। सहसम्बन्ध के अध्ययन से चरों के पारस्परिक संबंध की दिशा और मात्रा का ज्ञान होता है, जैसे मांग का नियम, इसी के कारण इसका निर्माण हुआ। कारण एवं परिणाम में संबंध स्पष्ट करना। सहसम्बन्ध वैज्ञानिक, सामाजिक तथा आर्थिक क्षेत्रों में दो या दो से अधिक घटनाओं के आपसी संबंधों को स्पष्ट करता है या स्पष्ट करता है कि विभिन्न समस्याओं के कारण और परिणाम में कितना और किस प्रकार का संबंध है। व्यापारिक निर्णय लेने में सहायक। सहसम्बन्ध के आधार पर चरों में होने वाले परिवर्तन के आधार पर व्यापार में पूर्व अनुमान लगाया जा सकता है। तो ये थे सहसम्बन्ध का महत्व। अर्थशास्त्र विषय को और अच्छे से समझने के लिए आपको economics virtual classes YouTube channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं।